पैरे दोस्तों मैं नागराज जोगी क्या गुजरी होगी उस बुड़ी मा के दिल पर जब उसकी बहुने कहा माजी आप अपना खाना बना लेना मुझे आउर उने आज इक पार्टी में जाना है बुड़ी मा ने कहा बेटी मुझे ग्यास चुला चलाना नहीं आता तो बेटे ने कहा मा पास वाले मंदिर में आज भणना रहा है तो मोहा चली जाओ ना खाना बनाने कोई लवबत ही नहीं आएगी मा चुपचाप अपने चपल पहन कर मंदिर की और हो चली यहां पूरा वाक्या दस साल का बेटा रोहन सुन रहा था पाटी में जाते वक्त रास्ते में रोहन ने अपने पापा से कहा पापा मैं जब बहुत बड़ा आदमी बन जाओंगा ना तब मैं भी अपना घर किसी मंदिर के पास ही बनाओंगा मा ने बड़ी उच्सुटा आवश पूचा क्यों बेटा रोहन ने जो जवाब दिया उसे सुनकर उस बेटे और बहु का सिर शर्म से नीचे जुक गया जो अपनी मा को मंदिर में छोड़ा आये थे रोहन ने कहा क्योंकि मा जब मुझे भी किसी दिन ऐसी ही किसी पार्टी में जाना होगा तब तुम भी तो किसी मंदिर में भणनारे में खाना खाने जाओगे न और मैं नहीं चाहता कि तुम्हें दूर के मंदिर में ना जाना पड़े पत्तर तब तक सलामत है जब तक वो परवत से चुड़ा है पत्ता तब तक सलामत है जब तक वो पेट से चुड़ा है इंसान तब तक सलामत है जब तक वो परिवार से चुड़ा है क्योंकि परिवार से अलग होकर आजादी तो मिल जाती है लेकिन समस्कार चले जाते हैं एक कबर पर लिखा था किसको क्या इलजाम दे दूं दोस्तों जिन्दगी में सताने वाले भी अपने थे और दपनाने वाले भी अपने थे अच्छे लगए